हिमाचल प्रदेश के शेहरी विकास मंत्री विक्रमाद दित्य सिंग की अधिक्षिता में हुई बैठक में फास्ट फूड, रेरी पट्री और धाबा मालिकों को अपनी दुकानों के बाहर नेम प्रेट लगाने और पहचान प्रदर्शित करने के निर्देश के महज एक दिन बात सुखु सरकार ने यूटन ले लिया, रेस्टरिंट, धाबे और खाने पीने की रेडियो पर दुकान मालिक का नाम दर्शाने को लेकर लिए गए फैसलों से हिमाचल प्रदेश सरकार पलट गई, हिमाचल प्रदेश की कॉंग्रेस सरकार ने इस फैसले को लेकर अपना ही निर्ने लिया तो लोगों ने दोहरे रवये पर प्रशन उठाए इसके बाद गुरुवार को इस संब्ध में स्पस्ट्री करण दे दिया गया गौरतलब है कि उत्तर प्रदेश के योगी सरकार ने हाल ही में आदेश दिया है कि होटल रेस्ट्रेंट धाबे और दुकानों ने आज कहा कल मैंने हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंतरी सुखविंदर सिंग सुखु से बात की थी स्ट्रीट वेंडर पॉलिसी पर विचार करने के लिए संज्देकारे मंतरी हर्श वर्दन चोहान की अध्यक्षिता में एक समीती बनाई गई इसमें कहा गया है कि जो भी उसे अपनी दुकान पर बोर्ट लगाना होगा इस नीती में प्रावधान ये है कि ठेला वालों को सिर्फ नामित और नेंत्रित किया जाए इससे अतिक्रमर कम होगा हिमाचल पहाड़ी शेत्र है इससे यहां ट्रैफिक जाम भी नहीं लगेगा इस मुद्दे पर फैसला ब हमारी सरकार का दाइत्व है उन्होंने आगे बताया कि हमाचल प्रदेश हाई कोट ने एक्ट के अधार पर समीती बनाने का निर्देश दिया है इस पर कैसे आगे बढ़ना है इसके लिए औल पार्टी बॉड़ी बनाई गई है जिसमें कॉंग्रिस भाषपा और भागपा और माखपा समीच सभी दलो के लोग है इससे पहले विक्रम आदेत्य सिंग ने कहा था कि हमाचल प्रदेश में शांती बनाना हमारी जिम्मेदारी है यहां परबारी लोगों का स्वागत है लेकिन प्रदेश की आंतरिक सुरक्षा कानुन विवस्था और सश्रिता रखना ह हमारी जिम्मेदारी इसके लिए फूड वेंडर्स का आइडेंटिफिकेशन कराया जाएगा और उत्तर प्रदेश के योगी सरकार के फैसलिस इसका कोई लेना देना नहीं है इस पूरिल रिपोर्ट को लेकर कि आपकी क्या कुछ रहा है हमें कमेंट बॉक्स पर बताए